Hello friends, welcome to my YouTube channel DP Educare. दोस्तों, आज से हम लोग प्रारंभ करने वाले हैं विशेष और विशेषण। ठीक, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और यहाँ पर जो है आपके बारह सवाल पूछे जाएंगे प्रारंभिक परीक्षा में और दस सवाल आते हैं आपके मुख्य परीक्षा में। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम लोग पहले दो मिनट में समझेंगे क्या होता है। ठीक है, और इसके बाद हम लोग इसकी पांच सीरीज़ कंटिन्यू करेंगे। अभी तक आपको वर्तनी शुद्धि की पांच सीरीज़ और तद्भव तत्सम की पांच सीरीज़ प्राप्त हो चुकी हैं। ये ग्यारहवीं सीरीज़ है और पांच सीरीज़ आपको विशेषण विशेष की हम उपलब्ध कराएंगे। ठीक है, और इसके बाद जो भी टॉपिक आप लोग कहेंगे उसको प्रारंभ किया जाएगा। चूँकि बहुत लोग की डिमांड थी कि सर विशेषण विशेष पहचानने में बड़ी समस्या होती है, तो उसको पहले पढ़ा दिया जाए। ठीक है, तो देखिए पहले तो ये समझिए कि विशेष क्या होता है और विशेषण क्या होता है। ठीक है, तो आपने आ, मतलब कक्षा छः में, आठ में, दस में संज्ञा आपने पढ़ा होगा, नाउन पढ़ा होगा। ठीक है, तो नाउन क्या होता है कि किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। ठीक है, ये आपने पढ़ा होगा। तो जब यही कोई वस्तु का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है, किसी स्थान का नाम है, ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं विशेष। ठीक है, यानी कि जो वस्तु, व्यक्ति, स्थान का नाम है, ये सब क्या है, विशेष हैं। और जब इस विशेष की कोई विशेषता बताता है तो उसे कहा जाता है विशेषण। ठीक है, यानी कि विशेष की विशेषता बताने वाले को विशेषण अर्थात एडजेक्टिव, एडजेक्टिव इंग्लिश में कहा जाता है। ठीक है, आप ये आपने इंग्लिश ग्रामर में पढ़ा होगा। ठीक है, अब इसको अगर डिटेल में आपको समझना है कि विशेष और विशेषण क्या होता है, तो आप हमारे चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर हिंदी की प्लेलिस्ट होगी। ठीक है, तो वहाँ पर हमने पूरा विस्तार से दो वीडियो हैं विशेषण विशेष के कि क्या होते हैं, कितने प्रकार होते हैं, कितने भेद होते हैं, कैसे इसको हम पहचानें, इसके लिए आपको वो वीडियो ज़रूर देखनी होगी। ठीक है, तभी आप प्रॉपर तरीके से समझ पाएंगे कि विशेषण और विशेष होते क्या हैं और हम कैसे उनको पहचानेंगे। ठीक है, तो वीडियो आप लोग ज़रूर देखिए, हिंदी वाली जो हमारी प्लेलिस्ट है उसमें आपको मिल जाएगी। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करते हैं। हाँ, और एक क्वेश्चन सीरीज नंबर नाइन में जो एक सोलहवां क्वेश्चन था जिसमें तद्भव पूछा गया था, तो वहाँ पर जो विकल्प ए है ना, जहाँ दिन लिखा हुआ है ना, उसको दिवस आप समझिएगा। ठीक है, वो टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, वो दिन तो तद्भव ही होता है, तो दिवस वहाँ पर लिखना है, और जो कपास वाला आंसर है वो सही हो जाएगा, चूँकि कपास वो आपका तद्भव हो जाएगा। ठीक है, तो दिन को आप दिवस कर लीजिएगा सीरीज नंबर नाइन में तद्भव तत्सम की। ठीक है, और हमारे नोट्स जीएस और हिंदी के सभी तैयार हो चुके हैं, कंप्लीट तैयार हो गए हैं। उनको प्राप्त करने के लिए आपको करना होगा इस नंबर पर मैसेज 63933507 6 nine, ठीक है, 6393350769 इस नंबर पर नोट्स लिख करके Whatsapp कर दीजिए, या फिर आप सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक कॉल भी कर सकते हैं। पीसीएस की test series 20 मई से प्रारंभ होने वाली है, आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए भी आपको test series लिख करके इसी नंबर पर Whatsapp करना होगा, तो आपको test series वाले ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा। और सामान्य अध्ययन हिंदी के करंट अफेयर्स, यूपी स्पेशल, जनगणना, बजट, ये सारे नोट्स कंप्लीट हो गए हैं, तो आप लोग इनको ज़रूर पढ़िएगा। RO/ARO के लिए और पीसीएस के लिए बहुत उपयोगी नोट्स बनवाए गए हैं, बहुत मेहनत लगाई हम लोगों ने, बहुत ही हमारी टीम ने और हमने मिलकर काम किया है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो हम लोग आज का पहला क्वेश्चन लाते हैं, इसको हम लोग थोड़ा बड़ा कर लेंगे। और आपका पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य है, ठीक है। विशेष्य आपको बताना है, तो ध्यान रखना है कि जो भी संज्ञा सर्वनाम, नहीं सॉरी संज्ञा में जो भी व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम होता है उसे विशेष कहा जाता है, और विशेष की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहा जाता है। तो इसमें आपको विशेष चुनना है, ठीक है। विशेष आपको बताना है, आसीन, अग्नि, मधुर या फिर कर्मठ, ठीक है। कौन सा विकल्प सही होगा? 10 सेकंड का समय आपके पास है। अगर आप और अधिक समय लेना चाहते हो तो आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं और आराम से उत्तर लगाइए। और जितने भी आपकी सही हों उनको हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कितने आपकी सही हो रहे हैं इस वाली सीरीज़ में। और इसका आंसर सही हो जाएगा बी, ठीक है। अग्नि जो है वो एक विशेष शब्द है, जबकि आसीन, मधुर और कर्मठ ये विशेषण है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पर आते हैं। ठंडा पानी ठंड पैदा करता है, इस वाक्य में कौन सा शब्द विशेष्य है? ठीक है, विशेष्य आपको बताना है। ठंडा पानी ठंड पैदा करता है, इसमें कौन सा शब्द विशेष्य है? तो यहाँ पर विशेषता किसकी बताई जा रही है? पानी की विशेषता बताई जा रही है, चूँकि पानी कैसा है? ठंडा है, ठीक है। देखिए ये वाला वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, चूँकि यहाँ पर आपको बीच बीच में समझाना भी होगा, इसलिए तो पानी की विशेषता बताई जा रही है, पानी कैसा है? ठंडा है, ठीक है। तो विशेष कौन होगा? चूँकि विशेषता पानी बताई जा रही है, तो जिसकी विशेषता बताई जाती है वही विशेष होता है। तो यहाँ पर आपका विकल्प सही हो जाएगा पानी, ठीक है। पानी क्या है? विशेष है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं। विशेषण जिस संज्ञा की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं? अभी मैंने आपको समझाया है कि क्या कहते हैं। विशेषण जिसकी विशेषता बताता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे विशेष कहा जाता है, चूँकि जो विशेषण होता है वो विशेष की विशेषता बताता है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। भौम का विशेष रूप है। भौम एक जो है विशेषण शब्द है, इसका विशेष रूप क्या होगा ये आपको बताना है।
और इसका आपका विशेषण हो जाएगा, सॉरी विशेष हो जाएगा भूमि, ठीक है। भूमि का विशेषण क्या होता है? भौम होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। जलीय का विशेष रूप है, बताइए क्या होगा? जलीय का विशेष रूप क्या होगा? इसमें आपका विकल्प हो जाएगा जल, ठीक है। जल क्या है? विशेष शब्द है, जबकि जलीय क्या है? ये विशेषण है, ठीक है। और हम लोग जो जल्दी ही सामान्य अध्ययन की भी इसी तरीके से टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं और उसमें भी हम लोग बी ए ट्वेंटी क्वेश्चन रखा करेंगे और सब्जेक्ट वाइज होगी कि हिस्ट्री के क्वेश्चन भी, ज्योग्राफी के, पॉलिटी के, इकोनॉमिक्स के, साइंस के, ठीक, करंट अफेयर्स का भी सीरीज इस तरह आपको आपके साथ लाएंगे, ठीक है। तो आपके देखिए परीक्षा तक अभी दो ढाई महीने बचा हुआ है और ऐसे आप रोज़ हल करते जाएंगे तो आपकी बहुत ज़बरदस्त तैयारी हो जाएगी, ठीक है। बाकी जो कंप्लीट सीरीज़ है RO/ARO की, वो हम लोग जून में स्टार्ट करने वाले हैं। आप लोग थोड़ा सा धैर्य रखिए, वहाँ पर आपको पूरी कंप्लीट सीरीज़ मिलेगी, बहुत सारी उसमें सीरीज होंगी, सारे विषयों की होंगी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए, धुंधला शब्द में विशेषण है। धुंधला शब्द में विशेषण है, कौन सा विशेषण होगा? धुंधला। अब चूंकि देखिए ये प्रश्न ऐसा है, इसको आपको हमारा वीडियो देखना ही होगा कि आप समझेंगे कि, कि संख्यावाचक, सर्वनामिक विशेषण और गुणवाचक विशेषण क्या होते हैं, ठीक है, कितने प्रकार के होते हैं, कितने भेद होते हैं, कैसे उसको समझें, ठीक है। तो धुंधला ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका हो जाएगा गुणवाचक, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर किसी के गुण की बात हो रही है, मतलब कि वो धुंधला है, ठीक है, तो मतलब उसका गुण जो है बताया जा रहा है, तो ये गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? विशेषण आपको बताना है। बनारसी, भारतवर्ष, बाजार या फिर खेती। विशेषण आपको चुनना है और इसका आंसर आपका हो जाएगा बनारसी, ठीक। बनारसी क्या है? विशेषण है, जबकि भारतवर्ष, खेती और बाजार अपने आप में विशेष्य हैं। जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे कहते हैं, बताइए क्या कहेंगे? जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है, यानी कि जिस शब्द से संज्ञा की विशेषता बताई जाती है उसे क्या कहते हैं? तो पता ही आपको, उसे हम लोग कहते हैं विशेषण, ठीक है। क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं। रमेश की पुस्तक पुरानी है, इस वाक्य में पुस्तक शब्द है, पुस्तक आपको बताना है क्या है।
तो इसका विकल्प आपका सही हो जाएगा ए, पुस्तक क्या है? विशेष, यानी मैंने बताया था किसी वस्तु, तो पुस्तक क्या है? एक वस्तु है, तो विशेष हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन पर आते हैं। सरीखा शब्द में विशेषण है। सरीखा शब्द में विशेषण है, कौन सा विशेषण है ये बताना है। गणनावाचक, गुणवाचक, समुदायवाचक या फिर क्रमवाचक विशेषण है। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि सरीखा शब्द में गुणवाचक विशेषण है। इलेवन पर आते हैं। अभ्यास का विशेषण रूप है। अभ्यास का विशेषण क्या होगा? तो अभ्यास का विशेषण आपका हो जाएगा अभ्यासी, ठीक है। ये सारे प्रश्न ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं, चाहे RO/ARO में है या फिर कहीं परीक्षाओं में, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हम लेकर के आते हैं। वह नौकर नहीं आया, वाक्य में वह कौन सा विशेषण है? ठीक है, बताना आपको वह कौन सा विशेषण है। सर्वनामिक, संख्यावाचक, गुणवाचक या फिर परिमाणबोधक। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा वह जो है वो सार्वनामिक विशेषण है, ठीक है, यानी कि वह है नौकर, ठीक है। नौकर यहाँ पर देखिए क्या है, संज्ञा है, जबकि वह क्या है यहाँ पर सर्वनाम हो जाएगा, ठीक है। चूँकि संज्ञा की विशेषता बताने वाले को हम जो है सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम जो है संज्ञा की विशेषता बताता है, ठीक है, या विशेषता नहीं बताता बल्कि जब संज्ञा के स्थान पर हम किसी दूसरे शब्द को प्रयोग करते हैं तो उसे हम सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। नाउन के स्थान पर हम जब किसी दूसरे शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो उसे प्रोनाउन अर्थात सर्वनाम कहा जाता है, तो इसलिए हो जाएगा आपका सार्वनामिक विशेषण। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आते हैं। तीसरा शब्द में विशेषण है पूर्णांक बोधक, आवृत्तिवाचक, गणनावाचक या फिर क्रमवाचक विशेषण। तीसरा, तो यहाँ पर क्या देखिए क्या बताया जा रहा है, यहाँ पर क्रम की बात हो रही है, यानी तीसरा क्रम है, ठीक है। तो कैसा होगा ये, क्रमवाचक विशेषण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाते हैं। प्राचीन शब्द विशेषण के किस प्रकार में आता है? प्राचीन शब्द विशेषण के किस प्रकार में आएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गुणवाचक विशेषण, ठीक है। मान लो कहते हैं कि ये बिल्डिंग बहुत पुरानी यानी प्राचीन है, ठीक है, या यह वस्तु बहुत प्राचीन है, तो उसकी विशेषता बताई जा रही है, ठीक है। तो यानी कि उसके गुण दोष की बात हो रही है, तो प्राचीन हो जाएगा आपका गुणवाचक विशेषण। वह श्रेष्ठ उपासक है, मैं विशेष है, बताइए कौन सा विशेष यहाँ पर होगा? कैसा उपासक है? श्रेष्ठ उपासक है। तो विशेषता किसकी बताई जा रही है यहाँ पर? उपासक की विशेषता बताई जा रही है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा उपासक विशेष हो जाएगा। सिक्सटीन पर आते हैं। चौथाई शब्द में विशेषण है। चौथाई शब्द में बहुत ध्यान से सुनना आपको, चौथाई की बात हो रही है, कैसा होगा? अब देखिए यहाँ पर पूरा नहीं है, चौथाई क्या है? अपूर्ण है, तो कैसा हो जाएगा? अपूर्णांक बोधक विशेषण हो जाएगा आपका, अपूर्णांक बोधक विशेषण हो जाएगा। यहाँ क्रम नहीं होगा, यहाँ कैसा होगा? अपूर्णांक बोधक विशेषण होगा इसका आंसर। ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आते हैं। उस ग्रंथ में 500 पृष्ठ हैं, इस वाक्य में उस शब्द है। गुणात्मक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संकेतवाचक विशेषण, व्यक्तिवाचक विशेषण। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर देखिए संकेत दिया जा रहा है कि किस पुस्तक में, या सॉरी किस ग्रंथ में, उस ग्रंथ में, ठीक है, उस ग्रंथ में। तो यहाँ पर संकेत दिया जा रहा है कि उस ग्रंथ में कितने पृष्ठ हैं? 500 पृष्ठ हैं, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा आपका संकेतवाचक विशेषण। सेवनटीन पर आते हैं। काफ़ी में कौन सा, कि भाई काफ़ी है, पर्याप्त है ना, मतलब काफ़ी सब, कोई कॉफ़ी नहीं पीने वाली, ये काफ़ी है मतलब पर्याप्त है, सफिशियंट इसको इंग्लिश में कहते हैं। काफ़ी में कौन सा विशेषण है? निश्चित परिमाणवाचक, अनिश्चित परिमाणवाचक, निश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित संख्यावाचक। तो यार का, काफ़ी मतलब यहाँ पर देखिए परिमाण की बात हो रही है और काफ़ी मतलब कि कुछ मतलब निश्चित नहीं है, तो परिमाण कैसा है? अनिश्चित है, तो इसलिए यहाँ पर हो जाएगा आपका अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। नाइनटीन पर आते हैं। यह चांदी खोटी सी दिखती है, इस वाक्य में खोटी सी विशेषण का प्रकार है, मतलब खोटी सी जो है ना वो विशेषण का कौन सा प्रकार है? गुणवाचक विशेषण या संख्यावाचक विशेषण, परिमाण बोधक विशेषण या फिर पूर्णांक बोधक विशेषण, ठीक है। तो यहाँ पर आपका विकल्प ए सही होगा, यानी कि गुणवाचक। ये चांदी खोटी सी मतलब खोटी सी दिखती है, उससे गुण की बात हो रही है, तो गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। यह गाय अधिक दूध देती है, उक्त वाक्य में अधिक विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है।
तो कैसे क्या दूध देती है? अधिक दूध देती है। तो यहाँ पर विशेषता किसकी बताई जा रही है? यहाँ पर दूध की विशेषता बताई जा रही है। तो दूध जो है अधिक है, मतलब कि जो विशेष है उससे पहले विशेषण लगा हुआ है, तो दूध की यहाँ पर विशेषता बताई जा रही है। अधिक शब्द दूध की विशेषता बता रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। बाकी हम जो सेंटेंस वाले प्रश्न हैं कि किसमें कितने, इसमें कितने विशेषण हैं, किसमें कितने विशेष हैं, ऐसे प्रश्न भी अगली वाली सीरीज में आएंगे, ठीक है। तो पांच सीरीज आपको मिलेंगी इस तरह से विशेषण विशेष की, और इस तरह हम लोग पूरा सिलेबस छः टॉपिक हिंदी के ख़त्म करेंगे। साथ ही सामान्य अध्ययन की भी इसी प्रकार सीरीज प्रारंभ होने वाली है जल्दी ही, ठीक है, ताकि आप लोग की अच्छी प्रैक्टिस हो सके। बस हमारा एक ही उद्देश्य है कि आपको किसी तरीके से अधिकारी बनाना, और आप भी कोशिश करिए कि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। शुभकामनाओं के साथ नमस्कार, धन्यवाद।